तो दोस्तों आपका स्वागत है blog to billion YouTube channel पे और अफिलिएट सीरीज का ये दूसरा वीडियो होने वाला है। और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मैं कौन से तीन Golden Rules है जिसको मैं फॉलो करता हूँ और उसके बाद ही मैं किसी अफिलिएट साइट बनाता हूँ। तो चलिए है ना हम उस पर बात करते हैं। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो इस सब्सक्राइब के बटन को दबा देना, क्योंकि अफिलिएट कोर्स का है ना पूरा का पूरा सीरीज आने वाला है। तो इसमें हंड्रेड से भी ज्यादा वीडियोस रहेंगे from zero to like well established site. मैं आपको इस सीरीज में है ना सारी चीजें सिखाऊंगा। दोस्तों ये अफिलिएट सीरीज का है ना दूसरा वीडियो है, तो मैं ये तीन Golden Rules है तो जिसको मैं फॉलो करता हूँ और उसके बाद ही किसी अफिलिएट पे काम करता हूँ। तो चलिए ना हम देखते हैं तीसरा रूल कौन सा है। देखो, night niche should be big enough, यानी कि कोई भी नीश पे आप काम कर रहे हो तो वो थोड़ा बहुत है ना बड़ा होना चाहिए। लाइक उस पे है ना हंड्रेड से वन फिफ्टी पेजेस है ना बिल्ड कर सके उतना होना चाहिए, क्योंकि गूगल को है ना ज़्यादा कंटेंट पसंद है, ज़्यादा कंटेंट, वेल रिसर्च कंटेंट और ऐसा कंटेंट जो यूज़र के इंटेंट को सेटिस्फाई करता हो, तो ऐसा कंटेंट गूगल को पसंद है। तो इसीलिए है ना हमारी साइट जो भी नीश साइट बनेगी वो थोड़ी बड़ी होनी चाहिए, यानी कि हंड्रेड से वन फिफ्टी पेजेस तक की। हमारा इंटेंट क्या है कि हमारा इंटेंट ये है कि बायर्स को है ना परफेक्ट प्रोडक्ट सजेस्ट करना और अच्छे सेल्स लाना। और हमारा नीश है वो स्मॉल नीश नहीं होना चाहिए, like best sewing machine under hundred dollars, जहाँ पे है ना हम तीस से चालीस और उससे ज्यादा पोस्ट ना लिख सके। तो इस बात का ख्याल रहे कि हमें है ना ऐसा नीश पसंद करना है जहाँ पे है ना हंड्रेड से वन फिफ्टी और उससे भी ज्यादा पोस्ट हो सके। तो दूसरा रूल क्या है? दूसरा रूल ये है कि कोई भी है ना नीश पे हम स्टार्ट करें वर्क करने को, हमें है ना एक कोई ऐसा ही नीश सिलेक्ट करना है जहां पे है ना हम एक से दो साल तक वर्क कर सके, क्योंकि है ना हमने अगर Y M Y L niche choose कर लिया तो है ना उसमें गूगल सैंडबॉक्स पीरियड भी रहेगा और आपकी साइट को है ना सैंडबॉक्स से बाहर निकलने में भी काफी वक्त निकल जाएगा। तो इसीलिए है ना अगर आप है ना एक से दो साल एटलीस्ट है ना उसको दे सके तो ऐसा ही नीश चूज करना। और ऐसा नहीं है कि आप उस पर एक्सपर्ट हो तभी है ना उस पर काम करना है, पर आपको है ना वो प्रोसेस को है ना लाइक डेडिकेटेडली करना है, उस प्रोसेस से प्यार करना है। देखो आप कोई भी नीश ले लो तो अभी है ना हमारे पास इतने रिसोर्सेस है, इतने यूट्यूब है, फोरम्स है और रेडिट है और कई सारी चीजें हैं, आप वहां से है ना उस नीश के बारे में सीख सकते हो। आपको है ना एटलीस्ट है ना एक से दो साल देना होगा। कोई भी नीश पे आप काम करो तो आपको एक से दो साल देना होगा, तभी उस नीश को है ना पकड़ना। पर ऐसा नहीं है कि आप, आप एक्सपर्ट नहीं हो तो आप वर्क नहीं कर सकते, आप एक्सपर्ट नहीं हो तभी वर्क कर सकते हो, क्योंकि अभी यूट्यूब और कई सारे है ना चीज़ है हमारे पास जहाँ से आप है ना उसकी एक्सपर्टाइज ले सकते हो और उसके बारे में पढ़ सकते हो और उसके बारे में लिख सकते हो। ये दूसरा रूल है, एक से दो साल ये वो टाइम है जहां आप सौ से दो सौ पेजेस की वेबसाइट बनाते हो और आप उस पर खुद से ही कंटेंट लिखते हो और आपको है ना उसके बारे में कोई भी चिंता नहीं करने की जरूरत नहीं है कि अगर आप है ना इस नीश पे नए हो और आपको कुछ पता भी ना हो तब भी आप कर सकते हो, अगर आप है ना रिसर्च में पूरा का पूरा है ना फोकस करें। रूल नंबर वन क्या है कि कोई भी नीश आपने पसंद किया है तो उसके अराउंड Amazon पे कई सारी प्रोडक्ट्स होनी चाहिए। तो हमें ऐसे ही नीश पे काम करना चाहिए जहां जहां एटलीस्ट पचास डॉलर से लेके हंड्रेड डॉलर से भी ज्यादा की प्रोडक्ट्स अवेलेबल हो, मोस्ट ऑफ the products में फोर स्टार से भी ज्यादा रिव्यू हो। तो हमें ऐसे ही नीश को पसंद करना है। इसके बारे में है ना हम आगे बात करेंगे। और हमें ऐसे नीश में काम नहीं करना है जहां पे Amazon पे प्रोडक्ट्स नहीं है। देखो प्रोडक्ट रिव्यू के बारे में क्या है कि अगर आपने कोई भी प्रोडक्ट परचेस की, सपोज कि आपने आईफोन फिफ्टीन ही परचेस किया Amazon से, अगर वो सही चला और सारी चीजें है ना अच्छी चली तो आप रिव्यू नहीं लिखोगे। और अगर उस पे आपको है ना बहुत खराब एक्सपीरियंस होगा तो तभी आप है ना उसका रिव्यू दोगे। ह्यूमन साइकोलॉजी समझ रहे हो ना कि अगर खराब वो एक्सपीरियंस हुआ तो आप जरूर से जरूर है ना उस पर रिव्यू दोगे, पर अगर है ना प्रोडक्ट सही निकली और सब कुछ सही निकला तो आप रिव्यू दोगे, वो जरूरी नहीं है। कोई भी प्रोडक्ट है उस पर फिफ्टी से भी ज्यादा है ना पॉजिटिव रिव्यू है, फिफ्टी से भी ज्यादा फोर स्टार और फाइव स्टार रिव्यू है और ऑन एन एवरेज उसका एवरेज स्टार है वो फोर स्टार से भी ज्यादा है, तो वो अच्छी प्रोडक्ट मानी जाएगी। तो कौन सी प्रोडक्ट ऐसी है कि जो वो बेस्ट टू सेल है? तो देखो कोई भी प्रोडक्ट है उसको है ना हंड्रेड रिव्यूज है और मोस्ट ऑफ the reviews है फोर स्टार और फाइव स्टार है, तो इसका मीनिंग क्या हुआ कि वो प्रोडक्ट है ना अच्छे से सेल हो रहा है और people are actually loving the product, means लोगों को भी ये प्रोडक्ट पसंद है। तो देख चलो है ना हम देखते हैं Amazon पे कि कई कौन सी ये प्रोडक्ट हो सकती है। तो हमने यहाँ पे है ना गूगल को ओपन कर लिया और यहाँ पे हम सर्च करेंगे Amazon बेस्ट सेलर्स, राइट, और हमें यहाँ पे डॉट कॉम पे ही जाना है, यहाँ पे ध्यान रहे। तो हमारा क्राइटेरिया क्या है कि भाई एटलीस्ट ना फिफ्टी डॉलर्स होने चाहिए, fifty dollars at least fifty dollars होने चाहिए प्रोडक्ट को। देखो ये भी अच्छा है पर इसका है ना थर्टी सेवन डॉलर ही है।
ओके ओके यहाँ पे है, यहाँ पे कुछ देखो फिफ्टी थ्री डॉलर्स, राइट। तो अगर आप इस प्रोडक्ट को है ना प्रमोट करते हो तो ये है ना लाइक विदाउट एफर्ट्स है ना बिक जाएगी, क्योंकि देखो इसको है ना फोर पॉइंट एट स्टार्स मिले हैं और एटी थ्री थाउजेंड से भी ज्यादा है ना इसको रेटिंग मिला है। तो अगर हम हम यहाँ पे इसको देखें तो देखो क्वालिटी भी सही है, लीकेज भी नहीं है, फिट भी है, कंफर्ट भी है, वैल्यू भी है, और ये और सारी चीजें है यहाँ पे। और मोस्ट ऑफ the reviews है वो लाइक फाइव स्टार है। तो ये एक आइडियल प्रोडक्ट हुई, क्योंकि आप देखो ये भी है ना, इसको भी आप काउंट कर सकते हो, इसको भी आप काउंट कर सकते हो। अगर आप है ना लाइक कोई भी ऐसी प्रोडक्ट है जो वो बहुत बिकती है पर उसकी प्राइस लो है, तो अगर आप उसको सिलेक्ट करोगे तो उसमें क्या होगा कि आपको है ना नंबर ऑफ प्रोडक्ट सेल करना है वो इंक्रीज करना रहेगा, तब भी है ना आप डिजायर्ड इनकम ले सकोगे। तो ये एक आइडियल प्रोडक्ट है। अगर आप इसको किसी को भी रिकमेंड करोगे तो वो है ना इजीली इसको परचेस कर लेगा, because eight thousand से भी ज़्यादा रेटिंग है, four four point five star है आउट ऑफ फाइव, और एट थाउजेंड से भी ज़्यादा है ना इसको रिव्यूज मिले हैं। और हम यहाँ पे देखें तो ऐसा नहीं है कि इस रिव्यूज है वो फेक है, देखो most of the reviews are four star और फाइव स्टार। तो ये एक आइडियल प्रोडक्ट है। अगर यहाँ पे फिफ्टी रिव्यूज भी होते, फिफ्टी रेटिंग्स भी होते और यहाँ पे है ना फोर स्टार से भी ज्यादा हो होता तो भी ये आइडियल प्रोडक्ट ही काउंट किया जाएगा। सेम here, देखो ये अच्छा बहुत प्रोडक्ट है, इसको सर्च करते हैं। तो एक ये है कि ग्रेन ग्राइंडर, आप यहाँ पे देख सकोगे कि यहाँ पे Amazon है ना पहले आ रहा है, उसके बाद में ये साइट आ रही है और इसके बाद में ये साइट आ रही है। तो इसको देखते हैं ये ये क्या करता है, ये देखते हैं इसमें क्या है। ओके, तो ये मुझे है ना Amazon affiliate site ही लग रही है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि कोई भी आप नीश सिलेक्ट करो और कुछ भी करो तो उस पे है ना हमें एक बार तो देख लेना ही है कि यहाँ पे है ना Amazon affiliate site show हो रही है या नहीं हो रही। अगर नहीं हो रही अफिलिएट साइट शो तो उस पे है ना हमें काम नहीं करना है। अगर आप सर्च पे है ना अफिलिएट साइट नहीं दिख रही और उस पे आप काम करोगे तो मोस्ट प्रोबेबली है ना आप फेल ही होगे। तो ध्यान रहे कि कोई भी है ना नीश पे है ना काम करने से पहले ना उस पर देख लेना है कि कोई भी साइट टॉप टेन में रैंक कर रही है या नहीं कर रही। देखो यहाँ पे ना रेडिट है तो यहाँ पे आप इस पोस्ट पे भी कमेंट कर सकते हो, यहाँ पे भी कमेंट कर सकते हो और सारी चीजों पे भी कमेंट कर सकते हो और वहां पे ना आपका ब्लॉग भी प्रमोट कर सकते हो। तो उसकी बात हम बाद में करेंगे। चलिए वापस से Golden Rules पे ना फोकस करते हैं। तो देख लिया ना आपने कि कौन कौन सी आइटम्स और कौन कौन सी प्रोडक्ट्स है वो आइडियल है और बेस्ट सेलर है और people are actually loving it. कई बार कैसा होता है कि लोगों को इतना दिमाग में आइडिया आता है कि भाई मैं क्यों पचास डॉलर वाली ही प्रोडक्ट बेचूं, मैं तो फाइव हंड्रेड डॉलर्स वाली बेचूंगा, मैं तो टेन थाउजेंड डॉलर वाली प्रोडक्ट बेचूंगा, एक बेच दी और है ना सारा काम खत्म। पे ऐसा नहीं है।
जो मैंने आपको वो बताया ना कि पचास डॉलर से लेके हंड्रेड डॉलर की अराउंड, उसमें है ना ज्यादा प्रोडक्ट्स बिकते हैं। फॉरेनर्स के लिए वो अमाउंट है वो बहुत छोटा है। अगर वो फाइव हंड्रेड डॉलर से भी ज्यादा का है ना स्पेंड कर रहे हैं तो वो Amazon में कन्वर्जन रेट है वो बहुत है ना कम मिलेगा। यानी कि सौ लोग है ना वो वहां पे जा रहे हैं तो पॉसिबल है कि एक परचेस करे और ना भी करे। और मैंने ये पर्सनली ट्राई किया हुआ है, उसमें ना कन्वर्जन रेट बहुत लो होता है। पर अगर है ना आप फिफ्टी डॉलर से लेके हंड्रेड डॉलर वाली है ना जो प्रोडक्ट्स है उसको प्रमोट कर रहे हो तो चांसेस है कि सौ लोगों में से यानी कि सौ क्लिक्स आपकी है ना प्रोडक्ट पे लगी है तो उसमें से है ना चार या पांच बिक ही जाएगी। देखो आपको है ना एक नीश मिल गया है तो आप उस पे ही वर्क करें और आपका जो नीश रिसर्च है उसको स्टॉप कर दे। को है ना मोर रिसर्च करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि है ना वहां पे कई सारे नीश है, लाखों नीश है जिसपे आप है ना वर्क करोगे और सारी चीजें करोगे। पर अगर आपने है ना एक नीश है ना को पकड़े रखे हो तो उसको है ना एंड तक ले जाना है। कई बार क्या होता है कि भाई फियर ऑफ मिसिंग आउट होता है कि भाई है ना ये नहीं करूंगा ना तो ये हाथ से छूट जाएगा, वो हाथ से छूट जाएगा। देखो मैंने कहीं पे पढ़ा है मैंने कहीं पे पढ़ा है अगर आप है ना दो रेबिट को कैश करते हो यानी कि दो रेबिट को पकड़ते हो तो उनमें से आप एक को भी नहीं पकड़ पाओगे। आप बिगिनर हो तो एक साइड पे अच्छे से फोकस करो और कैश जनरेटिंग मशीन बना दो। तो लाइक लाखों ऐसे नीश है कि जो है ना आपको ज्यादा पैसे देंगे, ज्यादा इजियर हो गए, पर ऐसा नहीं है कि आप उस पे है ना रिसर्च रिसर्च ही करोगे और एक्शन ना ले। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना और अगले वीडियो का वेट करना। See you in the next one.